असलाम लेकुम students हमने 7 class start करनी है mathematics तो हमने 1.3 exercise last time complete की थी आज हमने 1.4 exercise start करनी है 1.4 exercise का अगर आप question read करें तो देखे लिखा हुआ है if a is equal to a e i o u and b is equal to a b c and c is equal to a c e g then verify तब आपने verify करना है following things को verify का क्या मतलब होता है verify का मतलब यह होता है कि आपने left hand side को right hand side के equal प्रूफ करना है तो हम यह question start करते हैं यह मेरे पास exercise है 1.4 और इसमें class जो है 7th है question number 1 है तो इसमें देखें तो आपको एक set दिया गया है a is equal to a e i o and u b is equal to a b c and c is equal to a c e and g then verify that number 1 अब यह प्रूफ करना है कि a intersection b is equal to b intersection a तो यहां से देखें यह हमारे पास left hand side है क्योंकि यह हमारे left hand पे है और यह हमारे पास right hand side है यह हमारे right hand पे है तो हम first of all left hand side लेते हैं left hand side अगर हम देखें तो वो किसके equal है a intersection b हमने find करना है तो a intersection b अगर मैंने find करना है तो a की जगा पे a का set लिखूँगा a किसके equal है a e i o u intersection की जगा पे intersection का sign आएगा b की जगा पे b का set लिखेंगे a b and c a intersection अगर मैं दोनों का intersection लेना चाहूं a intersection b तो मिरे पास किसके equal आएगा यहाँ पे देखें है first set में ए है second set में भी है तो हम लिखेंगे अag़ी है ऐðर आई है लागण सेक सैट में गजी है थर खरक को यह दे को आगि माने बिकित यह जा जानने है तो में जो ऊंचर आता है को मैं की के नमर न मैं की वर्फ़ंग एभाई नर्बर वान का को न हना एक जगा पे बी का सट लिखता हूँ वे का सैट किसके एकवल है एबी सी इंट्रेसी की जगा बे का सेट एई ए आई ओ यू अब मैं फ़र्स सेट में देखता हूं कौन साइलिमेंट सें जो सेक्ट sे में मक् alpha एक क्रिआ एप सेट में भी है Зएक्ट set में नहीं है तो A हमारा answer है तो B intersection A इसको मैं 2 का नाम दे देता हूँ अगर मैं 1 और 2 को compare करूँ तो A intersection B किसके equal है A के और B intersections किसके equal है A के दोनो questions, दोनो equations की right hand set equal है जब दो equations की right hand set equal हो तो इसका मतलब है उनकी left hand set भी equal होती है तो from 1 and 2 it is clear that if right hand side of two equations are equal then it must be के उनकी left hand side भी equal होनी चाहिए तो A intersection B is equal to B intersection A क्यों भई A intersection B जो है वो A के equal है B intersection B A के equal है जब दोनों A के equal है तो इसका मतलब है first left hand side B दूसरी equation की left hand side के equal होनी चाहिए क्योंकि right side तो अपस में equal है so left hand side is equal to right hand side यह हमने प्रूव कर लिया ठीक है अब इसी तरीके से हम इसका second part करते है second part अगर देखें तो second part में हमसे पूछा गया है आपने find करना है number two question number one का second part है a union b is equal to b union a ठीक है यह आपको चलो मैं यह solve करा लिता हूँ a union b आपने find करना है left hand side लेते हैं left hand side किसके equal है a union b के तो यहां से मारे पास a set में दिया गया है तो a की जगा पर हम a union b हम find करते हैं a की जगा पर a का set आ जाएगा a e i o u union की जगा पर union का sign आएगा b की जगा पर b का set b का set किसके equal है a b c हमने सीखा हुआ है कि जब हम दो sets का union लेते हैं तो हम simple numbers को arrange करके लिखते हैं ठीक है जो नंबर दो दफा आता है उसको भी एक दबा लिखते हैं a है तो a आ गया इदा देखें b है तो यह b आ गया c है तो यह c आ गया e i o u यह हमरे पास answer है इसी तरीके से हमने simple numbers को arrange की है हमने काफी questions की है union के अब आपको आ जाना चाहिए ठीक है मैं इसको एकवे number one का नाम दे देता हूँ अब मैं find करता हूँ right hand side right hand side पर देखें तो क्या यह है b union a जो है मैंने find करना है तो b union a find करने के लिए मैं b की जगा पर b का set लिखता हूँ b का set किसके एक वाल है a b c a b c union की जगा पर union और a की जगा पर a का set a e i o u तो अगर मैं इस कान सा लिकना चाहूँ तो देखें a इदर भी है इदर भी तो यह a आ गया next यह b आ गया यह c आ गया अब e i o u इसको मैं two का नाम दे देता हूँ अगर मैं equi number one को देखू तो उसकी right hand side a b c इदर भी a b c e i o u e i o u जब दो equations की left hand side right hand side sorry अपस में equal हो तो उनकी left hand side भी अपस में equal होती है तो मैं कहता हूँ from one and two it is clear that a union b is equal to b union a so left hand side is equal to right hand side यह question नमारा solve हो गया ठीक है अब इसी तरीके से third part है fourth है fifth है six यह total parts जो है बिलकुल ऐसे ही है यह आपका homework है यह आपने खुद करने है तो हमारा आज का lecture complete हुआ कल हम इंशाल्ला next start करेंगे question number two 1.4 exercise का thank you so much Allahाफिज